नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में कंपनी का जो quarterly रिजल्ट है इसको आप डाउनलोड करके ऑफलाइन या तो फिर ऑनलाइन किस तरह से आप देख सकते हैं, इसके बारे में डिटेल चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। So let's start it. जितनी भी कंपनी NSE and BSE में लिस्टेड है वो सारी कंपनी के रिजल्ट्स आप ऑनलाइन देख सकते हैं। तो इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आपके ब्राउज़र में जाना है और यहाँ पे आपको nseindia.com पर सर्च करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप NSE की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको लिस्ट ऑप्शन में Financial रिजल्ट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप Financial रिजल्ट में क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इक्विटी में जो भी कंपनी का रिजल्ट्स आपको देखना है उस कंपनी को यहाँ से आप सर्च कर सकते हो। अभी सपोज़ हमको Wipro को सर्च करना है तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो Wipro और उसके बाद सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो को Wipro ने जो भी रिजल्ट्स अनाउंस किए क्वार्टरली वो सारी लिस्ट यहाँ पे आपको दिख जाएगी। तो आपको यहाँ पे कंपनी नेम पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस कंपनी नेम पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे Financial रिजल्ट जो भी है डिटेल में आपको यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी रिवेन्यू है, जो भी एक्सपेंसेस है, जो भी टैक्स एक्सपेंसेस है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ऑनलाइन शो होगी। अगर आपको कंपनी का quarterly रिजल्ट आपको ऑफलाइन देखना है PDF form में तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। तो जैसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ पे नीचे डाउनलोड का लिंक है तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप डाउनलोड के लिंक पे क्लिक करते हैं तो एक जिप फाइल डाउनलोड हो जाएगा। तो उस जिप फाइल को अनजिप करना पड़ेगा और जैसे आप अनजिप करेंगे तो यहाँ पे आपका जो रिज़ल्ट है PDF form में आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जैसे ही कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तो कंपनी का जो टोटल इनकम है, टोटल एक्सपेंसेस है, इसके साथ ही जो profit before tax, after tax और जो टोटल कंपनी का अर्निंग्स है यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो इस तरह से आप ऑनलाइन एंड ऑफलाइन जो भी कंपनी का रिजल्ट्स है क्वार्टरली ये आप डाउनलोड करके वॉच कर सकते हैं या तो फिर ऑनलाइन आप NSE के वेबसाइट पे देख सकते हैं।
अगर आपको लास्ट 1 ईयर में जो भी कंपनी के रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं उसको अगर देखना है तो आप यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर सकते हैं, 1 ईयर, 6 मंथ्स, 3 मंथ्स। तो इससे क्लिक करने के बाद जो भी लास्ट 1 ईयर में जो भी रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लास्ट 1 ईयर में जो भी रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। इसके सिवा आप यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करके एक रेंज आप ले सकते हैं। सपोज मैं from this date to this date I am selecting and click on search, then उस डेट में जो भी रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं वो सारे रिजल्ट्स आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। इसके साथ ही अगर आपको कोई रिजल्ट्स क्वार्टरली, ईयरली आपको देखना है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.